हमारी बाइबल में बहुत सारे अकालों का जिक्र है जब बारिश नहीं होती तब अकाल आता है इसे एक और शब्द कहते हैं सूखा अगर आप बाइबल पढ़ने वाले वेक्ति हैं तो आपको पता चलेगा अबराहम के समय में अकाल आया था इसाख के समय में भी अकाल आया था अगर आप दियान से पढ़ें तो अबराहम के समय में एक अकाल आया अगर आप दियान से पढ़ें तो इसाख के समय में भी अकाल आया आप पढ़ सकते हैं रूत किस समय में अकाल आया पर सबसे बयंकर अकाल एहलिया के दिनों में था I don't know आप इसे कितने लोगों ने ये वचन पड़ा है दयालू स्त्रियों ने अपने बच्चे पका के खाए This is written in Bible ये खुदा के कलाम में लिखा है ऐसा अकाल के परिवार के लोग एक दुसरे को मार रहे थे ऐसा नहीं लिखा है कि क्रोधी बेहनों ने पच्चों को पकाया लिखा है दयालू स्त्रियों ने अपने बच्चे पका के खाए This is written in Bible एहलिया के दिनों में जब अकाल आया मैं इसे बता के आगे बढ़ना चाहता हूँ और बैठ जाईए कोई भी खड़ा न रहे माइन डाइवर्ट हो जाता है एहलिया के दिनों में एक अकाल आया ये एहलिया के कहने पर आया था हम सभी जानते हैं उन दिनों में कुछ लोग इसराइल को समझा रहे थे पर इसराइली समझ नहीं रहे थे बाइबल कहती है एहलिया के दनों में इसराइल जूटे नभीयों के पीछे चल रहा था और जूटे देवताओं को जो उन दनों में था बाल उसे मान रहे थे आज पी आप देखते होंगे लोग पैसो को खुदा मानते पैसो को चूमते हैं गिरने पर आप याद रखिये पैसा बहुत जरूरी है पर पैसा आपका बॉस नहीं है आपका बॉस परमेश्वर है पैसा एक अच्छा सेवक है पर वो स्वामी नहीं है आपका जिसे आज आप देखते होंगे लोग पैसों के पीछे चल रहे हैं सब करते हैं जूट बोलेंगे मकारी करेंगे हर तरह का फ्रॉट करेंगे बस अमीर बनना है वैसे ही उन दिनों में वो लोग बाल नभी के पीछे बाल देवता के पीछे चल रहे थे और जूटे नभीयों के पीछे चल रहे थे कौन होते हैं जूटे नभी कोई भी वक्ता जो यहां पर आए जिसे मैं आपके सामने खड़ा हूँ और वो प्रभू से अधिक पैसों का प्रचार करें वो जूटा व्यक्ति है कोई भी आए और कहे अपना सोना उतार के दो क्योंकि मेरी कलीस्या बन रही है मैं आपको बताना चाहता हूँ वो एक पास्टर नहीं है वो एक छोर है जो पास्टर के बेस में है कोई भी व्यक्ति जो प्रभू के बारे में नहीं सिर्फ ये बताए कि चमतकार क्या क्या होते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ ये लोग खुदा की तरफ से नहीं है एक सच्चा पास्टर यहाँ पर आके आपको प्रभू ईशू के पीछे चलना सिखाएगा पाइबल कहती है जैसे उन में जूठे नभी थे वैसे तुम में जूठे शिक्षक भी होंगे जो हर दिन नाश होने वाले पाखंडों का उद्गाटन करेंगे अलर्ट रहिए ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो एक्चली प्रभू की सेवा नहीं करते हैं वो सिर्फ अपने पेट के सेवक है बाइबल को बताती है बक्ती कमाई का सादन नहीं है अगर आपको कमाना है तो ये जगह आपके लिए बिलकुल नहीं है मार्केट में जाएए दुकान कोलिए लेकिन जब आप यहां पर आते हैं तो आप कभी भी उपिक्षा न करें कि आपको कुछ मिलेगा आप हमेशा उपिक्षा करें आप क्या दे सकते हैं किसी बुजर्ग ने कहा लेने वाला अच्छा खाना खाता है पर देने वाला अच्छे से सो पाता है प्रभू में आया मुझे परमेश्वन ने कहा देना सीख हर समय देना सीख जो कुछ है उसमें से देना सीख मुझे लगता था प्रभू में जब बहुत मेरे पास जब बहुत आएगा ना तब में दूँगा मुझे खुदा ने कहा उसीख उस विद्वास से जिसने अपनी दो दमडिया में डाल दी थी कभी-कभी परमेश्वन आपसे तब उपेक्षा नहीं करता जब आपके पास बहुत होता है वो आपसे तब उमीद करता है कि आपके पास थोड़ा ही है और वो भी दे दो एहलिया के दिनों में इसराइल जूटे बविश्वक्ताओं के पीछे चल रहा था जैसे आज भी बहुत सारे लोग ऐसे लोगों के पीछे चलते हैं मैक मीटिंग में था एक पास्चर आये जो अपने आपको प्रॉफिट बता रहे थे प्रॉफिट समझते बविश्वक्ता किसी ने मुझे कहा ब्रदर रियल प्रॉफिट्स कौन है चलो करके दिखाता हूं मैं आपको आप भी कर सकते हो मेर तो उपर करके करो तो ज्यादा अच्छा लगेगा यह किसकी निशानी है कई यह जो प्रॉफिट के पीछे नहीं है वोई प्रॉफिट है समझ ले जो पाइदे के पीछे नहीं है दे यार दर रियल बविश्वक्ता मैं आऊंगा मुझे क्या दोगे चमाट देगा आजाओ दो चार ले जाओ मैंने एक व्यक्ति को बुलाया अपने कलीसिया के अंदर मैंने कॉल किया आएगा आथमी को मैंने का सर आप हमारे कलीसिया में आएंगी कितने लोग आते हैं उन दिनों में दोस्तों आते थे ओ मैं दोस्तों के लिए नहीं आ सकता तो मैंने कहा पासर जी कहां से पकड़ के लाओं दोसों ही हैं नहीं मैं हजार के लिए आता हूँ हजार लोग हो जाएं तो आप बताईएगा अच्छा ठीक है और आपके टाउन में अच्छा होटल कौन सा है मैंने कहा पासर जी एक है प्रवीर इंटरनेशनल वो अच्छा है नहीं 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 मैं वहाँ नहीं रह सकता रेडिसन है हयात है मैंने कहा वो हैं बड़ी दूर है बंबे जाना पड़ेगा उसके लिए अच्छा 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 और जब एरपूट पे आओगे तो कौन सा गाड़ी लाओगे मेरा तो मन किया मैं रिक्षा लेके जाओ कौन सा गाड़ी लाओगे मैंने कहा सर आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं अच्छी गाड़ी है हमारे बस इनोवा है इनोवा में क्या मैं बैट नहीं पाता हूँ तो उन्होंने मुझे call किया उन्होंने बुला आप सुरज बुल रहे हो मैं गया yes sir अरे तो पहले परिचे तो दे दो चलो बताओ कबा आऊ मैंने कहा sir आप रहने दो मैं आपके बताओँगा पिर तीन चार बार उन्होंने call किया मैंने उनको कहा मैं बताऊंगा आप देख रहे हो कोई सिवा है इसमें सिर्फ और सिर्फ पिक्निक है बचो कोई नहीं बताएगा आजकल आजकल आपको यह बाते क्योंकि जो यह बाते बताता है उससे बहुत नफरत की जाती है और मैं नफरत उठाने के लिए तैयार हूँ आजकल क्या है ना प्रॉब्लम ये है तु मुझे अभी शिक्त बोल, मैं तज़े अभी शिक्त बोलूँगा यू कॉल मी अनॉइंट इट, आई विल कॉल यू अनॉइंट इट अब भाई ये तो मुझे होने वाला नहीं है इशु ने नहीं कहा, तुम गुमा फिरा के बाते करोगे इससे लोग स्वतंत रहोंगे इशु ने कहा, तुम सत्य बोलोगे, सत्य सुनके लोग आज़ाद होंगे मैं आप जितने भी जवान लोग यहां बैटे हैं ना करने का मौका मिले, preach the truth, सज बताओ, क्या होगा जादा से जादा क्या होगा, ये लोग आपको दुबारा नहीं बुलाएंगे, कोई बात नहीं मैं तो हमेशा से ऐसे सोच के आता हूँ, कि ये लोग मुझे दुबारा तो बुलाने वाले हैं नहीं क्योंने मैं आज ही पूरा सज बता के निकल जाओं, लेकिन भाई राजू अच्छे हैं, कहां कहें, हो यहां बैटे, he's a very good brother, कही है अपने बाजुवाले को, हमेशा सज बोलो, हाँ, बोलो बाजुवाले को, गुमाफिरा के बोलना बंद कर दो भी, अभी क्या टाइम बच हालेलुईया, किते लोग को मेरी बाते समझ रहे हैं, कोई टमाटर और अंडे लाया है क्या, सच बोलो, प्रीश्ट टूथ, जॉन वैसली बहुत सच बोलते थे, एक बहन उनके चर्च में आई थी जुडा बनाके, जुडा समझते हैं, कुछ बहनें गुल्दस्ता बनाती ह है न, जुडा जुडा, जुडा, जॉन वैसली प्रचार कर रहे थे, प्रचार में बार बार उनका ध्यान उन पे जा रहा था, ओ, हमारा परमेशर महान है, ओ, हमारा प्रभू अनुगरकारी है, उनका ध्यान बार बार जुडे के तरफ जा रहा था, अच्छानक वो नीचे उत्रे और उस बहन को बोलते हैं बहन आप यहां प्रभू की आराथ ना करने आए हो कि इसलिए आए हो कि हम आपकी आराथ ना करें ओड़ा मैन अलेलुया बहुत लोग उट पटान हरकते करते हैं ना लोग ताके देखें आजकर लड़कों के बाल देखें हैं आपने इदर काई को रखा है यह वर्ल्ड ट्रेट सेंटर काई को बनाया है यह बाई मैं कैसा लग रहा है बाल कटाने के बाद तरीका भी बदल जाता है भाई भाई अरे सीधे खड़ तो रहे पहले Bible कहती है एहलिया के दिनों में अकाल आया बड़े द्यान पूर्वक सुने आपने आपको एक जगा पर रख हर दिन कवे तो जिखाना देने आएंगे एहलिया के चार दोस्त थे ये चारों कवे उसके दोस्त थे रोज खाना लेके आते थे अब हमेशा याद रखेगा कवा मास ले सकता है दे नहीं सकता परमेश्वन ने कवों का सुभाव बदल दिया God changed the nature of परमेश्वन ने उनका सुभावी बदल दिया वो खाना देने लग गए और हर तिन वो खाना खाके वहांस एक नाली बैटी थी शुद्ध पानी होता था वो से पीता था एक दिन पानी सूखने लगा एहलिया बड़ा परेशान हो गया एहलिया ने कहा आप मैं क्या करो परमेश्वन उसे कहता है एक काम कर अब तू यहां से निकल मैं तुछ एक जगा बताता हूँ जिसका नाम है सारपात वहां पर एक विद्वा को मैंने खाना तुझे देने के लिए कहा है बड़े ध्यान से सुनिए बड़ी अजीब बात बता रहा हूँ मैं आपको मुझे मैं ऐसे गैरंटी से लिखके देता हूँ आप मेंसे किसी का भी ध्यान वहां पर नहीं गया होगा आज तक जब एहलिया खुदा से कहता है मैं खाना कहां से खाऊं तब खुदा कहता है तुझ यहां से बाहरा और सारपात नगर में जा एक गाउँ है वो वहां पर एक विद्वा है मैंने उससे कहा है वो तुझे खाना खिलाएगी बाइबल कहती है खुदा के इस कलाम के द्वारा एहलिया वहाँ से निकलता है और जैसे वो उस गाओं में जाता है आप जानते हो जो विद्वा थी वो गर में नहीं बैटी हुई थी वो गर के आंगन के बाहर खाना बनाने के लिए लकड़िया बीन रही थी आजकल आप लोग गैस, सिलिंडर ये सब देखते हैं पहले के दिनों में ऐसा कुछ नहीं होता था खाना बनता ही लकड़ियों पर था आज भी आप बहुत सारे गाओं में जाएंगे आपको खाना लकड़ी पर ही बना हुआ मिलेगा अब ये लकड़िया बीन रही थी, एलिया उसके पास जाके कहता है बहन, मुझे पानी पिलाएगे यस सर, जैसे ही वो जा रही थी, पीछे से एलिया कहता है आप एक काम कर सकते क्या आप मेरे लिए एक तुकड़ा रोटी का भी बना के ले आएंगे इंग्लिश में लिखा है तब पीस आफ केक क्या आप मेरे लिए एक खाने का तुकड़ा भी ले आएंगे अब इस बहन को सुनिये वो क्या बोल रही है बोलती है, कुछ भी नहीं है खाने के लिए, एक आखरी खाना पड़ा है आज हम खाएंगे, हमें भी नहीं पता है कलम कैसे खाएंगे मेरी हिंदी में लिखा गया है, यह ऐसा खाना है, बस खाएंगे और मर जाएंगे लेकिन एक्चली इंग्लिश में ऐसा बताया गया है जब आप उसे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो उसे कहती है कि यह आखरी खाना है हम खाएंगे और मर जाएंगे अपिर एक सवाल है यहांपर सामने देखे परमेश्वर एहलिया से कहता है, मैंने उसे कहा है, वो तुझे देगी यह विद्वा तो कुछ जानती नहीं कभी आपका इस पर ध्यान गया है खुदा कहता है, मैंने उसे कहा है, वो तुझे देगी पर यह विद्वा तो कुछ जानती ही नहीं इसे तो पता ही नहीं है कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, कौन जूट बोल रहा है खुदा जूट बोल रहा है, कि यह लेड़ी जूट बोल रही है पर हम सब जानते हैं, परमेशर जूट बोली नहीं सकता अब यह बात है क्या परमेशर कहता है, तुझा मैंने उसे खाना खाने के लिए तुझे कहा है अब ये बंदा वहाँ पर जाके खाना मांगता है वो लेडी तो कुछ जानती ही नहीं बड़े ध्यान से सुने ये हमारी हालत है आज की खुदा बोल रहा है हमें सुना ही नहीं दे दो ये आज कलीस्जा की हालत है खुदा बात करता है हम सुनी नहीं पाते हैं पता है क्यों? हम डाइवर्ट हैं और जानते हैं हम किस चीज में डाइवर्ट हैं? इसमें हमें सारा दिन ये चाहिए हमारा ध्यान यहां है हम खुदा को सुनी नहीं पाते हैं फोन प्रॉब्लम नहीं है हम फोन के द्वारा सारा दिन खुद को एंटेटेंड्मेंट करने में लगे पड़ें सल्फी, वाट्सब, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, स्टेटस, फोन, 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 कभी आपने सोचा है? आप इसे कुछ दो को क्यों शिकायत है? प्रभू, आप बात क्यों नहीं करते? आप उससे बात क्यों नहीं करते खुदा? जाते हो पर्मिश्र आपको क्या कहेगा? मैं रोज करता हूँ, तुझे सुनाई नहीं देता? क्यों नहीं सुनाई देता? क्योंकि तेरा दियान तु बढ़का हुआ नहीं है, तेरा दियान बढ़का हुआ है कल माफी चाहता हूँ, मैं अभी भी कन्फ्यूस हूँ, मुझे बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए कल इस तरफ कुछ बहने बैठी थी, मेरा विश्वास कीजिए, वो सुई हुई थी लगा तार खिड़कियों से बाहर देख रही थी, एक बहन तो लिटरली ऐसे बैठी हुई थी, कि मुझे उससे बोलना पड़ा उठिये खुदा के घर में ये नहीं चलता है, आदर देना सीखें, आपको पता नहीं है मैं किस ट्रेनिंग में बढ़ा हुआ हूँ मुझे परमेश्वर अपनी चदर जो मैं पहनता हूँ ना, रात को पहन के सोता हूँ, जब मैं सुबह उठता हूँ ना, परमेश्वर मुझे चदर को लपेटे बगएर बाहर नहीं बेचता, ये चदर अपनी लपेट अंदर रख, तेरा काम कोई और क्यूं करे? आप जानते हूँ, कभी-कभी लोग च्विंगं खाते हैं कलीशा के अंदर, मैं रिसेंट लिक चर्श में गया था, एक बहन वहां बैटी हुई थी, मैं प्रचार कर रहा हूँ और वह बहन, मैं प्रभु को कह रहा था, प्रभु ये लोग बेवकुफ हैं तोड़े, इनको मैनर्स नहीं है, ऐसे बैठते हैं कलीशा के अंदर, ऐसे, ऐसे, कुछ भाईयों को मैंने कल देखा, ऐसे बैठे हुए थे, ऐसे, मैं सोच रहा था, मैं जाओं बोलू उसे, चाय पानी कुछ आप जानते हो, आप कहां बैठे हो, आप एक जीवित परमेश्र की कलीश्या में बैठे हो, जिसके सामने सुर्दू जुकते हैं, और आप उसके सामने ऐसे बैठते हो, जिसे वो आपका नौकर है, आप जानते हो, बाईबल के अंदर, प्रकाशित वाक्य में, परमेश्र का सेहासन है, येशु का भी सेहासन है पर पवित्रात्म का कोई सेहासन नहीं अब जहनते हो पवित्रात्म का सेहासन कौन है आप पवित्रात्म का सेहासन है वो आप में रहता है सोचो आपको कैसे रहना चाहिए अज खुदा बात करता है हम सुनते नहीं है, मैं आपको बढ़ाई करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं 19 साल का था, जब से मैंने खुदा को सुनना शुरू किया, I was just 19, 19 साल का था मैं, 18 साल में मैंने उधार पाया था, मैं सिंधी परिवार से हूँ, मैंने अपना जीवन 18 साल में प्रभू को दिया, जिस समय आप अब जीव वगेरा वगेरा इन फाल्तू गेम्स में टाइम वेस करते हैं, मैं उन दिनों में बाइबल पढ़ता था, 18-18 गंटे बाइबल पढ़ता था, मेरे घरवालों को लगता था मेरे उपर किसे जादू किया है, मैं इतनी बाइबल पढ़ता था, जब मैं 20-20 साल का हुआ, प्रभू ने मुझे प्रचार करने का वर्दान भी दे दिया, बोला, गो, प्रफॉर्म यूर मिनिस्ट्री, गो, बंबे में एक प्लेस है, जिसका नाम है दादर, किसी से भी पूछ लिजिए, हिंद माता, एक सर्कल है वहाँ पर, वहाँ पर खड़े होके, मैं प्रभू यूर मस्दी के बारे में लोगों को बताता था, मैं को अपने एक दोस, अपने एक दोस के बारे में बताना चाहता हूं, बड़े हरान हो जाएंगे आप जवान लो, कि कितना हम टाइम पास करते हैं, मेरे एक दोस्त है, हिल्ले में न करना टका, पत्तो की पूँच बनाता है, वो पूँच अपने दर लगा देता है, और सारे गाउं में ऐसे गूमता रहता है, बंदर की तरह, सारे बच्चे, बड़े, सब उसको देखते हैं कि क्या कर रहा है, और जब वो ऐसे-से हरकते करता है, सब लोग जमा हो जाते हैं, पूँच निकालके उन्हें इशू के लिए बताता है, यूनो, इस अमेजिंग मैं, जब मुझे बता रहा था, मैं निखा तुझी किसने सिखाया, बोगता है, लोग को इखटा कर और उन्हें मेरे बारे में बता, मैं सोच रहा था, अगर हम जवान हो, अगर हम जवान हैं, हम कितना कुछ खुदा के लिए कर सकते, पर हम सारा दिन बैठे रहते हैं फोन में, सेलफिया निकालने में, सारा दिन एक एक को रिपलाए करने में, सारा दिन चिट-चैट में, कभी-कभी, आप जानते हो, पहले के दिनों में हम बात्रूम दस मिनिट जाते थे, आज हम आदा गंटा जाते, बताओ क्यों, फोन लेके, डक्कन बन करके बैठे रहेंगे, जुबाने बाहर निकालेंगे, मेरे माबाब की फोटो में आपको दिखाऊंगा, आप हैरान हो जाओगे, मेरे माबाब की फोटो ऐसे हैं, मैं कभी-कभी पिताजी से बोलता हूं, महां सामने खड़ी थी, आप ऐसी चकल लेके खड़े हो, हमारे देखें आपने, बेहनों के फोटो ऐसे, एक बेहन का फोटो देखा मेले हैं से, मैंने पूछा, मैंने बहला, बेहन आपको पोली हो है, शलाइ प्रेइ फो यू, मैं अपके लिए दुआ करूँ बेहन, ओ नो, यू आर रासकल, क्या क्या करते रहते, जुबाने निकालेंगे, शुकर है खुदा का टिक्टॉक बंद हो गया, देखा था अपने टिक्टॉक पे कपड़े उतार के खड़े हो जाते थे, सिर्फ व्यूज और सब्सक्राइबर्स के चक्कर में, मुझे लोग फॉलो करें, आपको पता है, प्लीज बुरा मत मानिये, मस्सी लोग ऐसे नहीं होते, वो सब्य लोग होते हैं, आपको ये सब शोबा देता है, पुछो बाजवाले को, ये आपको शोबा देता है, एक बहन नासिक हाईवे पर सोई हुई थी, मैं गाड़ी से जा रहा था, मैंने का, बहन उड़ जा, पिछे ट्रका रही है, है, सामने से एक लड़का, प्रभू को कह रहा था, प्रभू, ये लोग थोड़े कम, पाउली कम हैं ये लोग, जब तो दिमाग बाट रहा था, उस जगह पे लोग किदर गयते, प्रभू कह रहा था, कुछ खा रहे थे उद्धर, मैं इतनी बाइबल पढ़ता था, जब मैं बीस से एकी साल का हुआ, प्रभू ने मुझे प्रचार करने का वरदान भी दे दिया, बहुत गो, प्रफॉर्म ये र मिनिस्ट्री, गो, बंबे में एक प्लेस है, जिसका नाम है दादर, किसी से भी पूछ लिजिए, हिंद माता, एक सरकल है वहाँ पर, वहाँ पर खड़े होके, मैं प्रभू ये शुमस्दी के बारे में लोगों को बताता था, मैं को अपने एक दोस्ट के बारे में बताना चाहता हूँ, बड़े हरान हो जाएंगे आप जवान लोग, कि कितना हम टाइम पास करते हैं, मेरे एक दोस्त है, हिल्ले बेन करना टका, लिजए मैन फ्रॉम कैरला, पता है वो क्या करता है, गाओं में जाता है, पत्ते तोड़ता है, पत्तों की पूँच बनाता है, वो पूँच अपने दर लगा देता है, और सारे गाओं में इसे गूमता रहता है, बंदर की तरह, सारे बच्चे, बड़े, सब उसको देखते हैं कि क्या कर रहा है, और जब वो ऐसे से हरकते करता है ना सब लोग जमा हो जाते हैं पूछ निकालके उन्हें इशु के लिए बताता है यूँआ इस अमेजिंग मैं वो जब मुझे बता रहा था मैं दिखा तो जी किसने सिखाया बोलता है प्रभू ने सिखाया लोग को एकटा कर और उन्हें मेरे बारे में बता मैं सूच रहा था अगर हम जवान हो अगर हम जवान हैं हम कितना कुछ खुदा के लिए कर सकते पर हम सारा दिन बैठे रहते हैं फोन में सेल्फिया निकालने में सारा दिन एक एक को रिप्लाइ करने में सारा दिन चिट-चैट में कभी-कभी आप जानते हो पहले के दिनों में हम बात्रूम दस मिनिट जाते थे आज हम आदा गंटा जाते बता हो क्यों फोन लेके डक्कन बन करके बैठे रहेंगे होल्डे, होल्डे जुबाने बाहर निकालेंगे मेरे माबाब की फोटो में आपको दिखा होगा आप हरान और वह जाओके मेरे माबाब की फोटो ऐसे हैं मैं कभी-कभी पिताजी से बोलता हूँ मां सामने खडी थी आप ऐसी चकल लेके कडे हो हमारे दिखे हैं आपने बहनों की फोटो ऐसे एक बहन का फोटो देखा में लेंसा मैंने पूछा, मैंने बहला, बहन आपको पोली हो है शलाइ प्रेइ फो यू मैं आपके लिए दुआ करूँ बहन ओ नो, यू आ रासकल क्या क्या करते रहते जुबाने निकालेंगे शुकर है खुदा का टिक टॉक बंद हो गया देखा था अपने टिक टॉक पे कपड़े उतार के खड़े हो जाते थे, सिर्फ व्यूज और सब्सक्राइबर्स के चक्कर में, मुझे लोग फॉलो करें आपको पता है, प्लीज बुरा मत मानिए मसी लोग ऐसे नहीं होते, वो सब्य लोग होते हैं आपको ये सब शोभा देता है पूछो बाजवाले को, ये आपको शोभा देता है एक बहन नासिक हाईवे पर सोई हुई थी मैं गाड़ी से जा रहा था, मैंने का बहन उड़ जा पिछे ट्रक आ रही है है, है, सामने से एक लड़का प्रभू को कह रहा था प्रभू ये लोग थोड़े कम, पाउली कम है लोग जब तो दिमाग बाट रहा था उस जगह पे लोग इदर गय थे प्रभू कह रहा था कुछ खा रहे थे उदर अभी तो पता निक्या क्या है अम्वानी, अडानी, बखवानी पहले ऐसा नहीं होता था यह थी बिदर गोलर नोस मुझे आज भी पता है पहले के दिनों में मतलब आज अब अपने महभाप को बोलके देखो मा घर्मी हो रही है उटी, मनाली, शिमला, लोनावाला बाल ही उड़ा दिये, अब गर्मी हो रही है, अधि यारी क्या करती है यार, ठकला, सीधा बाल ही उड़ा दिये, किते लों टायर चला है टायर, है हाउ मेन्य आफ यू नो टायर चला है, टायर, दूसरे के जाड की इमलियां का भी चोड़ी किये, बच्पन पूरा किया ही चो मैं खुद चोर है। मेरा बाप भी यही करता था। उन दिनों में मैंने अपने घर में एक चीज देखी थी और वो था FM। अब यह आपका कैसा है आजकल बड़न दबाओ तो लाइन-लाइन से FM चलते हैं। जब मैं पैदा हुआ ना वैसा वाला FM नहीं था। फ्रिक्वेंसी करक करने पड़ती थी। आजके मुख्य समाचार। मेरे दादाजी मुझे बोलते थे, FM तो लगा, इंद्रगांदी आने वाली है। मेरे दादारी मुझे ऐसे बोलते थे। फिर मैं भी लगा रहा था। रेडियो सिटी। उन दनों में नहीं होता था। आप जानते हैं, खुदा के साथ रिष्था भी ऐसा ही है। हर दिन फ्रिक्वेंसी ठीक करनी पड़ती है। तब जाके आवास सुनाई देती है। बदर ये फ्रिक्वेंसी कैसे ठीक होती है, जब प्रात्ना करने जाते हो इसको दूर रखो, खुदी ठीक हो जाएगी। इसको द लोग प्रेयर करते हैं, मुबाइल साथ में, कुत्ता साथ में, बिल्ली साथ में, डॉक इंसाइट, कैट इंसाइट, मैं घर में गया था, एक डॉक्टर साथ ने मुझे अपने टाउन में प्रेशिंग के लिए बुलाया, मैं प्रेयर कर रहा था उनके रूम में, आवाज आवाज आ रही थी, प्रेका आवाज कहां से आ रही है, यू दो, अडिल सार के साथ, गरव मेरे साथ ही था, ये नीचे सोयते हैं, मैं उपर सोया था, पस लो थे, मैंने फिर दुआ करना चाले हैं, कि स्वर गये पिता, कॉन है यार, आवाज कहां से आ रही है, तब इन नी नीचे देखा, ये बैठा था, काला काला, तो मैंने डॉक्टर साब को बोला, मैंने का सर मुझे प्रेयर करनी है, इसको लेके जाओ ना,